हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूँ Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों, आप ये जो आईसी देख रहे हो ये फिलिप्स कंपनी का एक आईसी है, CRT pcb का। तो ये pcb का जो मेन फॉल्ट है, आप शुरू से देखिए, मैं शुरू से आपको लास्ट तक दिखाऊंगा। और ये बहुत ही क्रिटिकल एक फॉल्ट है, आप शुरू से लास्ट तक देखेगा तो बहुत ही एक अलग सा नॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो, ये देखिए स्क्रीन का ऊपर हल्का सा Retrace line और इसका जो पिक्चर क्वालिटी देखिए निगेटिव जैसा, ठीक है। और इसका जो ओएसडी आता है, ओएसडी भी बहुत क्लियर नहीं है, ठीक है। और ये निगेटिव जैसा पिक्चर और Retrace line, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम कैसे रिपेयर किया जाता है आपको ये वीडियो में दिखाऊंगा। और दोस्तों ये pcb का जो वोल्टेज सब कुछ आपको एक एक करके टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो इसका पहले आपको एक बार ईएसटी थोड़ा सा घुमा के दिखाऊंगा कि क्या रिजल्ट आता है, कि ईएसटी हाई होने का बजाय भी Retrace line होता है। तो इसीलिए फर्स्ट ईएसटी का जो फोकसिंग पिन थोड़ा सा एडजस्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए, जब ईएसटी पिन को मैं थोड़ा सा डाउन कर देता हूँ तो ये लाइट का साथ पिक्चर भी ये काला हो जाता है, जो ब्लैक हो जाता है, कुछ भी लाइट नहीं दिखा जाता है। तो जब इसका स्क्रीन बढ़ा देता हूँ तो Retrace line भी अधिक आ जाता है और पिक्चर का जो क्वालिटी देखिए निगेटिव जैसा, बहुत ही हल्का सा पिक्चर देखा जाता है। तो मैं बहुत ट्राई किया ईएसटी को एडजस्ट करने के लिए, लेकिन दोस्तों ईएसटी से एडजस्ट ये नहीं हो रहा है। तो क्या करना पड़ेगा? तो दोस्तों ये जो फिलिप्स का चैसिस है, ये चैसिस वीडियोकॉन का अंदर भी यूज़ होता है, लेकिन आईसी नंबर अलग हो जाता है, ठीक है। और ये सेंसुई अकाई का अंदर भी यूज़ होता है, और जिस आईसी नंबर आपको दिखाया ये फिलिप्स का अंदर यूज़ होता है, ठीक है। दोस्तों देखिए ये जो Retrace line प्रॉब्लम और ये जो निगेटिव जैसा पिक्चर और बहुत ही हल्का सा पिक्चर, ये रिपेयर करना बहुत ही टफ है, ठीक है। तो मन में लगेगा कि ये बहुत ही नॉर्मल सा फॉल्ट है, तो इसीलिए आपको 180 वोल्ट चेक करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं चेक करके देख लिया, इसका 180 वोल्ट ओके है, इसका बेस बोर्ड वोल्टेज सब कुछ ओके है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप सब कुछ वोल्टेज आपको चेक करके एक बार दिखाता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, तो दोस्तों देखिए मैं मीटर को डीसी रेंज पर सिलेक्ट करके रखा है, ठीक है। और चलिए आपको फास्ट टाइम वेस्टेज नहीं करूँगा, डायरेक्ट CRT कैथोड पिन पर वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर वोल्टेज 155 ये ओके लगता है, और उसका बाद दो फिलामेंट पिन है, और इसका बाद ये एक कैथोड पिन है। ये कैथोड पिन पर वोल्टेज देखिए 158, ये भी ओके लगता है। और उसका बाद जी टू का पिन है, और इसका नीचे आर एक कैथोड का पिन है। तो दोस्तों ये कैथोड पिन वोल्टेज भी ओके है। अब मीटर पर फॉलो कीजिए 154 वोल्ट के आसपास। तो दोस्तों ये तो वोल्टेज ओके देखा जाता है, लेकिन पिक्चर तो ओके होना चाहिए। तो क्या लगता है? लगता है कि पिक्चर ट्यूब का फॉल्ट है, लेकिन दोस्तों ये पिक्चर ट्यूब का फॉल्ट नहीं है, क्योंकि मैं ये मैं अलग पिक्चर ट्यूब पर लगा के टेस्ट करता हूँ और ये एक टेक्नीशियन दोस्त का पीसीबी है। तो चलिए इसका आईसी से जो आरजीबी आउटपुट वोल्टेज देखिए 2.1 वोल्ट, ठीक है, ये बी पिन का, और और एक कलर पिन का वोल्टेज देखिए 2.1 वोल्ट के आसपास, और इसका तीनों जो आरजीबी सिग्नल आउटपुट वोल्टेज जो आईसी से आता है देखिए 2.2 वोल्ट के आसपास, ये भी ओके है, ठीक है। और उसके बाद देखिए ये आई के वोल्टेज आईसी से आउटपुट होता है 2.3 वोल्ट, इसका आई के वोल्टेज 8 वोल्ट नहीं है, ठीक है। ये फिलिप्स का चैसिस, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो इसका ये तो सब कुछ वोल्टेज सिग्नल वोल्टेज भी ओके है, क्योंकि दोस्तों आप, आपको इस तरह ये वोल्टेज दिखाता हूँ कि इसलिए ये वोल्टेज मिसिंग प्रॉब्लम से भी इस तरह प्रॉब्लम हो सकता है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। और अधिकतर इस तरह जो प्रॉब्लम कैथोड कुछ भी PC C R T picture tube का जो वोल्टेज डाउन हो जाता है, लेकिन देखिए आपको सिग्नल वोल्टेज दिखाता हूँ, जो कैथोड ट्रांजिस्टर तीनों जो ट्रांजिस्टर है, तीनों ट्रांजिस्टर पर जो सिग्नल जाता है देखिए तीनों ट्रांजिस्टर पिन पर जो सिग्नल वोल्टेज आपको इस टाइम दिखाता हूँ, देखिए इसका सब कुछ वोल्टेज 1.4 वोल्ट के आसपास देखा जाता है तीनों ट्रांजिस्टर का। आपको तीनों ट्रांजिस्टर एक एक करके दिखाता हूँ, देखिए कुछ भी वोल्टेज डाउन नहीं है, आप ध्यान दीजिए, ठीक है। तो और क्या लगेगा, तो आपका दिमाग में कभी नहीं आएगा कि इसका बेस बोर्ड का सिग्नल का फॉल्ट है, पार्ट्स का फॉल्ट है, तब भी आपको जो कनेक्टिंग पॉइंट है जिस पर सिग्नल जाता है, ये तीनों वोल्टेज आपको दिखाता हूँ। और मैं आपको धीरे से दिखाने के लिए मैं कोशिश करता हूँ और क्लियर करके भी दिखाने के लिए मैं कोशिश करता हूँ, ठीक है। जो RGB signal voltage main processor IC से, ठीक है, स्टैंड बाई ऑन होने के बाद जो वोल्टेज जाता है सिग्नल का थ्रू, तो ये तीनों पिन पर वोल्टेज आपको दिखाता हूँ ये आरजीबी का, ठीक है। ये तीनों वोल्टेज 2.2 वोल्ट के आसपास जो आपको मेन पीसीबी का अंदर दिखाया, और ये बेस बोर्ड पर आता है कि नहीं ये भी आपको कंफर्म कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि वायर काट जाने के बाद भी मिसिंग हो जाता है और सोल्डरिंग प्रॉब्लम का से भी ये हो सकता है, ठीक है। तो देखिए आईसी बेस बोर्ड पर भी वोल्टेज ओके है, ठीक है। तो क्या लगता है तो दोस्तों मैं पहले इसका बेस बोर्ड का जितना ट्रांजिस्टर है तब भी मैं चेंज करके देखा है, और अलग-अलग जितना कंपोनेंट रेजिस्टेंस है, कैपेसिटर है, सब कुछ मैं एक एक करके पूरा चेक किया, तब भी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, ठीक है दोस्तों। और इसका जो, जो सिक्स ट्रांजिस्टर है ये भी मैं चेंज किया। दो जो मोटा वाला ट्रांजिस्टर है और ये पीसीबी का अंदर मैं देखा, ये ट्रांजिस्टर का जो नंबर आपको बताता हूँ टू थ्री थ्री ज़ीरो का इसका अंदर ट्रांजिस्टर था, दो मोटा वाला ट्रांजिस्टर, ठीक है, वो भी चेंज किया, सेम नंबर का पार्ट्स भी मैं लगाया, ठीक है, तो तब भी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। तो चलिए इस टाइम आपको मेमोरी सप्लाई दिखाता हूँ। देखिए 3.9 वोल्ट इसका मेमोरी सप्लाई है और उसके बाद चलिए आपको S C L S D A voltage check करके दिखाऊंगा। देखिए S C L voltage 2.5 volt और एस डी ए वोल्टेज आपको दिखाता हूँ, ये 2.2 वोल्ट, तो ये भी वोल्टेज ओके देखा जाता है। तो दोस्तों ये memory IC change sorry memory IC open करके सप्लाई दे के भी देखा कि सेम टाइप सेम प्रॉब्लम, तो क्या लग रहा है। चलिए आईसी का मेन सप्लाई वोल्ट दो नंबर पिन पर फाइव वोल्ट ये ओके है और तीन नंबर पिन पर सप्लाई एट वोल्ट होना चाहिए, तो ये नहीं है, ये दो, दो तीन नंबर पिन देखिए एट वोल्ट ओके है, तो इसका सप्लाई वोल्ट भी ओके है, ठीक है। तो इसीलिए तो और क्या देखना पड़ेगा, मन में लगता है कि आईसी का फॉल्ट है क्या, मेमोरी का फॉल्ट है क्या। तो दोस्तों मेमोरी भी चेंज हो गया और मेमोरी चेंज करने के बाद मेन प्रोसेसर आईसी भी चेंज हो गया। तो इसका बाद आपको मन में क्या लगेगा कि ये कौन सेक्शन का फॉल्ट है, कौन पार्ट्स का फॉल्ट है। तो दोस्तों ये शर्माने का कोई बात नहीं, इलेक्ट्रॉनिक्स काम और कुछ कुछ फॉल्ट इस तरह हो जाता है कि आपका दिमाग भी बिगड़ जाएगा जब सब कुछ वोल्टेज ओके देखेगा। तो इसका सब कुछ वोल्टेज ओके है। तो दोस्तों चलिए, तो दोस्तों फाइनली ये जो Philips pcb, ये pcb के ये जो बेस बोर्ड है आप देख सकते हो, तीनों मोटा वाला ट्रांजिस्टर है और तीन छोटा वाला ट्रांजिस्टर है। तो ये बेस का मैं सभी चेंज किया, ठीक है। वोल्टेज तो सब ओके मिला, तब भी जो होता है कि वोल्टेज ओके होने का बाद भी इस तरह ये जो ट्रांजिस्टर देखा जाता है ये फॉल्ट हो जाता है। और इसीलिए मैं ये तीनों ट्रांजिस्टर चेंज, सिक्स ट्रांजिस्टर को ही मैं चेंज किया और ये अलग अलग जो रेजिस्टेंस सब कुछ मैं एक एक ओपन करके भी टेस्ट करके देखा, इसका सब कुछ ओके है। और फाइनली इसका बेस भी मैं चेंज किया, ठीक है। बेस चेंज करने का बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, बट अचानक मैं देखा कि सिर्फ एक बार इसका जो लाइट का जो क्वालिटी ये आ गया और दोबारा मैं सप्लाई अप करके जब मैं लाइन देता हूँ तो फिर भी सेम फॉल्ट आ गया। तो इसीलिए मैं ये बेस बोर्ड को मैं पूरा ही चेंज करके ये चाइना वाला बेस बोर्ड लगाया। तो दोस्तों एक्चुअली मेन जो रीजन है ये समझना चाहिए कि ये फॉल्ट किस तरह और क्यों ये होता है। एक्चुअली ये जो जो मेन मेन सप्लाई 180 वोल्ट सप्लाई जो रेजिस्टेंस का थ्रू एक एक ट्रांजिस्टर पर जाता है, ये रेजिस्टेंस का थ्रू एक एक ट्रांजिस्टर पर जो जाता है, ठीक है। और ये जाने का बाद ये ट्रांजिस्टर का जो जो तीनों पॉइंट होता है, ये ट्रांजिस्टर का जो तीनों पॉइंट होता है बेस कलेक्टर एमीटर, इसका अंदर जो गैप होता है, ये गैप बहुत ही क्या बताऊंगा आपको, जो गैप होता है बहुत ही कम गैप होता है। और गैप का बजाय ये ट्रांजिस्टर ओवरहीट होने का बजाय इसका जो फॉइल लाइन और इसका जो बोर्ड का जो पोजीशन, ये जो हीटिंग के बजाय शॉर्टिंग हो जाता है, ठीक है। लीकेज शॉर्टिंग आप बता सकते हो, लीकेज शॉर्टिंग के बजाय इस तरह फॉल्ट यह होता है। तो इसीलिए ये बेस बोर्ड को पूरा मैं जब चेंज किया, चेंज करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। आपको कनेक्शन करके ही दिखाऊंगा। और आप देख सकते हैं चाइना pcb में कनेक्ट किया और ये तीनों ट्रांजिस्टर का ये बेस बोर्ड है, ठीक है। और ये बेस बोर्ड लगाने का पहले आपको इसका जो वायर कनेक्शन, अब देखिए मैं ये जो वायर बेस बोर्ड का साथ मिला है ये वायर ही मैं कनेक्ट कर दिया। अब देख सकते हो ये वायर मैं कनेक्ट कर दिया, ठीक है। और ये कनेक्ट करने का समय आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये जो पॉइंट होता है, ठीक है, फिलामेंट का ये जो दो पॉइंट है आप देखिए यहाँ पर, जो एक नेगेटिव के साथ कनेक्शन है और एक सप्लाई डायरेक्ट फिलामेंट पर जाता है। तो ओरिजिनल बोर्ड का अंदर जो देखा जाता है वो आपको घुमा के लगाना पड़ता है, नहीं तो ये चाइना बेस का अंदर एक जो 33 ओम का एक रेजिस्टेंस देखा जाता है, ये जो नीचे ग्रीन वाला, ठीक है, ये रेजिस्टेंस काट जाएगा। आप ध्यान से देखिए ये जो रेजिस्टेंस है ये काट जाएगा, तो आपको ये ध्यान से देख के लगाना पड़ेगा। और ये इसका जो आरजीबी पॉइंट ये सब कुछ आपको देख के लगाना पड़ेगा एयर का, ठीक है। तो इसीलिए ये जो पॉइंट है ये थोड़ा मैं चेंज कर दिया इधर उधर करके, ठीक है। बेस सॉरी तीनों जो आरजीबी कलर मैं सेम देख के ये बेस पॉइंट को ओपन करके मैं एक एक सेट किया, ठीक है। तो चलिए ये मैं Picture ट्यूब का अंदर कनेक्शन करूंगा और कनेक्शन करके आपको लाइन देके एक बार दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों फाइनली ये pcb को मैं कनेक्ट किया Picture ट्यूब का साथ, ये जो चाइना बेस बोर्ड में कनेक्ट किया Philips pcb का साथ, pcb का अंदर, और ये अल्ट्रासिम का pcb आप देख सकते हो। तो चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ। सप्लाई तो दे दिया और चलिए रिमोट से इसका स्टैंड बाई मैं ऑन करूँगा। देखिए स्टैंड बाई ऑन किया और आप स्क्रीन पर फॉलो कीजिए। सप्लाई देने के बाद जो Retrace line आ जाता है वो क्लियर हो गया। आप देखिए कुछ भी Retrace line नहीं है, ठीक है। तो चलिए इसको ये भी करना पड़ेगा, मैं ये भी काट देता हूँ और मैं वीडियो लाइन देख के ही रखा है। तो चलिए एक वीडियो प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये अलग सा Picture ट्यूब है और इसका जो पिक्चर ये देखिए सब कुछ ओके आ गया। तो दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दिया है ये अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you दोस्तों ये वीडियो पूरा देखने के लिए।